तो फ्रेंड वेल्कम तू इस्टॉक रिसर्स सेंटर आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं नवीन फ्लोरीन के इस्टॉक के वारे में कंपनी के तरफ से जो Q4 की अर्निंग है वो यहाँ पे रिलीज कर दी गई है तो चलिए यहाँ पे देखते हैं जो कंपनी की जो Q4 की अर् लेया हैं यहाँ पर आप देखोगे जो टॉटल रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है वह अगर आप देखोगे जो टॉटल रिवेन्यू निकल के आई है कंपनी की वह यहाँ पे 614 करोड के असपास आई है लाज़ कौटर 512 करोड थी लाश्टीर के सेम कौटर में 601 करोड के आज पास यहां पे revenue निगल के आई थी जो total expenses हैं जो total खर्चें हैं company के वो कित्ते हैं 535 करोड के आज पास last quarter 467 करोड के आज पास last year के same quarter में 516 करोड के आज पास revenue यहां पे Q on Q basis पे बढ़ी है जबकि Y on Y basis पे revenue में भी drop दिखाई पड़ा है और ऐसे यहां पे खर्चे भी देखोगे तो खर्चे यहां पे Q on Q basis पे बढ़े हैं और Y on Y basis पे भी यहां पे खर्चे बढ़ गए हैं खर्चे काटने के बाद जो company का जो operating profit है before tax वो कित्ता निकल के आता है profit before tax अगर आप देखोगे तो 79 करोड के आसपास निकल के आया है लाश्ट कोटर यहां पे 97 करोड के आसपास था लाश्ट के सेम कोटर में 184 करोड के आसपास तो company का जो profit है Q on Q basis पे भी decline हुआ है और Y on Y basis पे भी यहां पे decline हुआ है तो यह चीज़े यहां पे देख सकते हो निट profit की भी बात करते हैं after tax तो यहां पे profit after tax अगर आप देखोगे तो यह चीज़े यहां पे देखने को मिलेंगी after tax company का जो profit है वो यहां Q on Q भी decline है और Y on Y basis पे भी net profit decline है तो यहां पे थोड़ा जिरिजल्ट जो है यहां पे निगेटिव साइड यहां पे company के देखने को मिले हैं आपको number कैसे लगे comment box में comment करके बता सकते हैं वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जुरूर करिएगा चैनल पर नेवरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा मिलते हैं हम नेक्स वीडियो में